आज हम लोग देखने वाले हैं Hexowing Practice कैसे करते हैं Hexowing मतलब क्या है कि किसी भी जोब को Cut करना उसको हम Hexowing करते हैं जो यह टूल की साहिदा से करते हैं इसको कहते हैं Hexow Frame यह Fixed Type Hexow Frame है और इसको कहते हैं Blade जो जोब को Cut करता है यहां पर मैंने भी जो सतर कट करनी है वो सतर का मार्किंग मैंने कर लिया है अब हम इसको Hexowing करेंगे Cut करेंगे Hexowing करने के लिए वाइस में जॉब कसके पकड़ूंगा Hexowing करते वाग एक बात ध्यान में रखना बहुत जरूरी है कि अपना Hexow जो है वो सीधा चलना चाहिए ऐसा नहीं और ऐसा नहीं तेड़ा नहीं चलना चाहिए एक दम सीधा चलना है तो भी आपका Hexowing ठीक तरसे होगा जिसे आप देख सकते हैं अब मैं यहां पे Hexowing करेंगे तो शुरू में आपको उंगली अंगुटा यहां पे लगा के अपने को मार्किंग करके लेना है ताकि आपका कड़ जो है वो ठीक जगा पे कड़ हो जाए इस तरह से अभी मैंने मार्किंग कर दिया है अभी पोजिशन लेके दोनों हाथ पकड़के Hexowing अपने को करनी है Hexowing करते वक इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि Blade बहुत ज़्यादा कसा ना हो या बहुत ज़्यादा लूज ना हो दूसरी बात यह है कि Hexowing करते वक अपनी पोजिशन ठीक से होनी चाहिए और Balance रखके Cut करना है और Cutting करते वक आपकी नजर यहां पर होनी चाहिए जहां पर Cutting हो रहा है एक्चल कट हो रहा है ताके Cut जो है वह आपके उपर आपका ध्यान रहे कि वह तेड़ा नहीं जा रहा है अब घग देख सकते हैं अभी में Cutting किया हुआ हूं और वह एकदम सिदह आ गया है तो इसी तरह से अगला कट यहां से यहां तक फिर यहां से यहां तक यहां से यहां तक यहां से करना है तो आपका जो जॉब है वो इस तरीके से दिखाए देगा सब कट एक जैसे आने चाहिए जैसे के ड्राइंग में दिखाया है अब ये जॉब को और लगा के पाया मार्किंग पंचिंग करके जॉब समेट करना डंबस् सब्सक्ष्चे जाइए में झाल झाल फिसे घ्सक्राइंग में जिएया संवर्णें भला ए पंबस्सक्ष्च में घ्सक्राइए छाहिए जrickने में ज्ल्रा इंबस्ट खर वरे लहाएए